नमस्कार दोस्तों, अगर आप कट्टरवादी धार्मिक इंसान हो तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप ये वीडियो मत देखो, क्योंकि आज मैं धर्म और भगवान के ऊपर कुछ ऐसे ऐसे सवाल उठाने वाला हूं जो कि जानते सभी है, लेकिन कोई समझने को और कोई पूछने को तैयार नहीं है। जैसा कि हम बचपन से ही सुनते आए हैं कि हमारे धर्म में छप्पन करोड़ देवी देवताएं मौजूद हैं। हम हर भगवान की अलग अलग पूजा करते हैं। राम भगवान की अलग, विष्णु भगवान की अलग, लक्ष्मी माता का अलग, सीता माता का अलग, ऐसे ही देवों के देव Mahadev की पूजा अलग, बालाजी Hanuman की पूजा अलग एटसेट्रा। हमारे धर्म में भले ही छप्पन करोड़ देवी देवताएं मौजूद है, लेकिन रियल लाइफ में कुछ ही ऐसे मेन मेन देवी देवताएं हैं जिसकी पूजा हम इंसान हर रोज करते हैं। और एक जो सवाल मेरे मन में यहाँ पर उठ रहा है कि राम भगवान, श्री कृष्ण, ये सब विष्णु भगवान का ही अवतार थे, सीता माता लक्ष्मी माता की अवतार थी, बालाजी बजरंगबली भोलेनाथ का अवतार था, तो आखिर इन सब की पूजा अलग अलग क्यों की जाती है? इसी तरह से जिसको हम काली माता समझकर पूजा करते हैं वो एक्चुअली में दुर्गा माता का ही अवतार है, पर फिर भी हम काली माता की अलग पूजा करते हैं और दुर्गा माता की अलग पूजा। और ऐसे ही काली माता की अलग मंदिर बनाए जाते हैं और दुर्गा माता की अलग मंदिर बनाए जाते हैं, जबकि दोनों ही एक ही है। अगर हम बुद्धिजीवी बनकर एक सेकंड के लिए सोचे और समझने की कोशिश करें तो भगवान अपने आप में ही दुनिया का एक बहुत ही बड़ा रहस्य है। पूरी दुनिया ऐसी चीज को मानती है और ऐसे चीज की पूजा करती है जो कि एक्चुअली में किसी ने देखा ही नहीं है, सिर्फ सुना है कि Hanuman जी बंदर जैसे थे, देवों के देव Mahadev के गले में हमेशा सांप की माला होते थे और वे कैलाश पर्वत पर रहते थे। कहते हैं कि हर चीज में भगवान है, हर कण कण में भगवान है, पर दिखते नहीं हैं। इसका मतलब तो यही हुआ कि मैं आपसे बोल रहा हूँ कि देखो मेरे हाथ में आईफोन है, लेकिन है नहीं, लेकिन फिर भी आपको मानना पड़ेगा कि मेरे हाथ में आईफोन है। कुछ साल पहले तक ही हम ये मानते थे कि भगवान आकाश में रहते हैं, चांद हमारे चंदा मामा है, लेकिन आज ऐसा टाइम आ चुका है और इंसान इतने बुद्धिजीवी बन चुके हैं कि वही आकाश में अपने विमान पर बैठकर वहां पर आराम से घूमते रहते हैं। जिस चांद को हम चंदा मामा समझते थे वहां पर हम इंसान जाकर झंडा गाड़ कर आ चुके हैं। और इतना ही नहीं, हिंदू धर्म में तो चलो भगवान की हम फोटो भी देखते हैं, हमको पता भी है कि हमारे भगवान ऐसे हैं, लेकिन मुस्लिम के धर्मों में तो भगवान दिखते भी नहीं है। उनको पता भी नहीं है कि उनके भगवान कैसे थे और किस तरह से दिखते थे। जो अल्लाह है उसकी आज तक कभी तस्वीर बनी ही नहीं है और उसी को मुस्लिम लोग भगवान मानकर पूजा करते हैं, उसके लिए रोजा रखते हैं। तो आखिर धर्म का कंसेप्ट दुनिया में आया कहाँ से और भगवान की पूजा करने की प्रचलन की शुरुआत आखिर हुई कैसे? जब एक बच्चा दुनिया में पहली बार जन्म लेता है तब उसको कुछ भी पता नहीं होता है। उसको पता नहीं होता है कि दुनिया में भगवान नाम की भी कोई चीज है, दुनिया में धर्म नाम की भी कोई चीज होती है। ये हम लोग हैं, उनके माँ बाप होते हैं, जो कि जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं उनको सिखाया जाता है कि ये Hanuman जी है, ये विष्णु भगवान है, ये राम जी है जिसने रावण का वध करके सीता माता को छुड़ाया था। और ऐसे ऐसे वे सब भी धर्म और भगवान को मानने लगते हैं और इसी तरह से वे लोग फिर अपने बच्चे को सिखाते हैं और हमेशा से ऐसे ही धर्म और भगवान का कंसेप्ट दुनिया में प्रचलित होता रहा है। हिंदू धर्म में रामायण और महाभारत को बहुत ही माना जाता है, लेकिन अगर हम सवाल उठाए तो रामायण और महाभारत पर भी बहुत सारे सवाल उठते हैं। जैसे कि राम तो भगवान ही नहीं थे, वो तो इंसान बनकर राजा दशरथ के घर में पैदा हुए थे और उन्होंने अपने पत्नी के लिए रावण का वध किया था। वो इंसान बनकर रावण का वध किया था, ठीक उसी तरह से जिस तरह से फिल्म में हीरो विलेन का वध करता है। पर फिर भी राम को भगवान मानकर उनकी पूजा की जाती है और यहाँ तक कि कई जगहों पर रावण की भी पूजा की जाती है। और इसी तरह से ऐसा माना जाता है कि सीता माता ने रावण को कभी छूने भी नहीं दिया था, वे पहले ही अग्निदेव के शरण में जा चुकी थी और अगर रावण सीता माता को छूने की कोशिश भी करता तो वो वही जलकर भस्म हो जाता। लेकिन दोस्तों, हम एक बात भूल रहे हैं कि जब रावण ने सीता माता का हरण किया था तब उसने जबरदस्ती हाथों से पकड़कर उसको अपने विमान में ले जाकर और फिर सीता माता की हरण की थी। भगवान के बारे में हम बचपन से ही ऐसी ऐसी बातें भी सुनते आए हैं कि अभी भी हम लोग इस चीज को डिसाइड करने में बहुत ही कंफ्यूज है कि क्या सच में वो भगवान ही थे या हमारी तरह एक बेवकूफ प्राणी। जैसे कि ऐसा बोला जाता है कि देवों के देव Mahadev गांजा और भांग में मग्न होते थे, वे अढ़रन ढरन बनकर किसी को भी कोई भी वरदान दे देते थे और बाद में जाकर वही वरदान उन पर भी भारी पड़ जाता था। जैसे कि भस्मासुर की कहानी तो आपको पता ही है। तो क्या भगवान भी हम इंसानों की तरह बेवकूफ होते थे? और अगर मुरली मनोहर कृष्ण भगवान की ही बात करें तो उनको तो महिलाओं का वस्त्र हरण करने वाला बताया गया है। उन्होंने प्रेम किसी और से और शादी किसी और से किया था। और इतना ही नहीं, वो हम इंसानों की तरह ही दूसरों के घर में जाकर चोरी करके माखन भी खाते थे। तो ये सब तो भगवान का लक्षण तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन फिर भी कृष्ण भगवान को भगवान मानकर पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि पूरी दुनिया में चार हजार से भी ज्यादा धर्म हैं और हर धर्म में अलग अलग भगवान हैं। हर धर्म के अलग अलग नीति नियम और कानून भी बनाए गए हैं। लेकिन मैक्सिमम धर्मों में जिसको भगवान माना जाता है वह एक्चुअली में धरती पर इंसान बनकर ही पैदा हुआ था, लेकिन उसने कुछ ऐसे काम किए, कुछ ऐसे संदेश दिया लोगों को जिसकी वजह से उनको आज तक भगवान के रूप में माना जाता है और उनकी पूजा भी की जाती है। जैसे कि भगवान बुद्ध को ही ले लो, वो नेपाल के लुम्बिनी शहर में एक राजा के घर में पैदा हुआ था, लेकिन उसने दुनिया को ऐसे ऐसे संदेश दिए थे जिसकी वजह से उनको तब से लेकर आज तक भगवान के रूप में ही पूजा जाता है। कभी-कभी तो मैं ऐसा सोचता हूँ कि अगर आज के जमाने के बुद्धिजीवी लोग जो कि इतने एडवांस हो चुके हैं और इतना नॉलेज है उनके पास में, अगर ऐसे ऐसे 10-20 लोग ही पहले के टाइम में अगर पहुंच जाए तो मैं ये दावा के साथ कह सकता हूं कि ये सारे लोग आज के टाइम में भगवान के रूप में पूजे जाएंगे। एक्चुअली में अगर देखा जाए तो धर्म और भगवान की हमको कोई जरूरत ही नहीं है। जरूरत है तो हमको सेम विवेक, सेम बुद्धि की और इंसानियत की। धर्म दुनिया का सबसे बड़ा धर्म होता है। इस धर्म की पालना हर किसी को करना चाहिए। तो बस ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो भगवान और धर्म के ऊपर। उम्मीद करता हूँ हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आप क्या सोचते हो भगवान और धर्म के बारे में? अपना ओपिनियन नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।